सब्सक्राइब करें testbook.com को और बेल आइकन पर क्लिक करके किसी भी वीडियो की इंस्टेन नोटिफिकेशन पाए सब्सक्राइब करें तो यहां पर नीरज का मैं देख रहा है यहां पर नीरज मेरे से कह रहे हैं कि सब्सक्राइब करो प्रिस्म और पिरामिड पड़ा दो बिलकुल नीरज प्रिस्म और पिरामिड पर वीडियो में पढ़ा दूँ मैं ठीक है टेंशन अब मतलो ठीक है तो आई होप सब लोग खाना वना खाली होगे जो नहीं खाओगे मेरे को पता है क्लास के बाद आप लोग खाना वना खाओगे ठीक तो एक बार क्लास स्टार् करो और वच्छा करते हैं यहा पर क्लास के लिए क्लास को स्टार्ट करते हैं पहले देखो करना कि आप अगर मैं बात करूं किसकी डिस्काउंट की किसकी बात करूं डिस्काउंट की बात करूं ठीक है डिस्काउंट की बात करूं ठीक है तो अपने को डिस्काउंट में करना क्या है डिस्काउंट में होता गया है पहले तो इस सब thicker in two hundred percent . अगर आपको दियायए क्या 272 परसेंट इसका मतलब क्या होगा तो आप बोलोगे- फाइफ- यह 5 च्या होगा तो आप बोलोगे मांकित मुल्य होगा एक उसका मूलerson किया होगा तो यह बताओ पांच- favor मुल है एक discount है 5 MRP discount है इसका मतलब article कितने बेचा गया होगा तो आप बोलोगे article जो iaxp ी whatever कितना होगा ठाई तो यहां तक किसी को no to robust नहीं होना चाहिए ठीक अगर बहंलो दूसरा टर्म क्या होता है जिसकाउंट में दूसरा टर्म क्या होता है सक्सेसिव डिसकाउंट होता है अगर मालनों कि आपको डिसकाउंट पर डिसकाउंट दे रहा है मतलब यह कि अगर मैं आपको दो डिसकाउंट दे रहा हूं और एक आपको 20% का discount दे रहाऊ ठीक है मतलब क्या है कि आपको 10% का discount discount पर discount मिलें तो इसको क्या बोलते हैं तो अगर मालों कि बैं पूछू की बताओ net discount कितना मिला क्या मिला net discount कितना मिला तो एक तो formula होता है क्या a plus b minus 7 by 100 दूसरा क्या होता है इसका fractional value क्या होगा 1 by 10 इसका fractional value क्या होगा 1 by 5 चार में मिला होगा इसका मतलब क्या होगा तो आप बोलोगे पचास यहां पर कितना हो गया 36 अगर पूछोंगा बताओ discount कितने का मिला तो 50 का समान था 36 में मिला discount कितने का मिला तो आप बोलोके इन दोनों का difference by 50 कर देंगे तो यह ता यहां पर बच्चे ने बोला कि आप 20 बिलकुल इन दोनों का difference कितना हो चोदा चोदा डिसकांट कितने मिला पचास पे इन तो 100 कर देंगे ठीक यह इसको फॉर्मूले से भी निकाल लोगे ए प्लस बी माइनस ए बी बाई 100 यानि क्या होगा ता आप बोलोगे 10 प्लस 20 माइनस 10 इन तो 20 बाई 100 कितना होगा ता आप लिए बाई 100 बच्चे इन दोनों फॉर्मूले में काफी गन्फ्यूज होते हैं तो यह वाला जो फॉर्मूला है सक्सेशिव डिसकांट का है ए प्लस बी माइनस ए बी बाई 100 और यह वाला क्या होगा आपका निट चेंज का फॉर्मूला होगा ठीक है तो एक बार करत बिल्कुल 28% answer 20 वाले question का answer दो आप लोग देखते हैं सबसे पहले question का answer आप लोगों में से कौन देने वाला है फास्ट एक दम और यहां पर रवी सिंग कह रहे हैं कि पांच answer होगा यानि कि पांच बोले तो 50 ठीक है और दो बोले तो 20 चार बोले तो 40 और यहां पर और यहां पर और यह बिसकुट कह रहे हैं कि 35% पहला दो आंसर आरा पहला आंसर आरा क्या 35% 50% सचिंदिवेदी कह रहे हैं कि 50% 50 50 50 सब का answer सारी जंता गेरी answer क्या होगा 50% ठीक है देखो वह question को ध्यान से इसका मतलब का मतलब क्या होगा आप बोलोगे 30% का discount दिया उसके बाद करा तो अर्न प्रॉफिट ऑफ पांच परसेंट प्रॉफिट कितना तो आप बोलोगे पांच परसेंट का प्रॉफिट है कह रहा कि how much percent should he mark the cost price higher than the cost price ठीक computer जी question हटा लो आप ठीक है अब यह बताओ discount 30% है मतलब क्या होगा तो आप बोलोगे minus 3 by 10 minus 3 by 10 इसका मतलब क्या होगा 10 का mark price है 3 का discount मतलब 7 बटे में 10 यह 7 क्या होगा SP होगा 10 क्या होगा MP होगा इसका fractional value क्या होगा तो आप बोलोगे 1 बटे में 20 20 क्या होगा CP एक क्या होगा profit इसका मतलब क्या होगा 21 by 20 यह क्या होगा SP और यह क्या होगा CP यह होप इतना सब क तो बताए। यह दोनों तो एक ही devotion है। एक ही question के बारह में मैं बोलगा। तो यहाँ पे SPS 7, यहाँ पे SPS 21 क्या करेंगे, इसको balance करेंगे। तो मैंने क्या क्या यहाँ पे इसको 3 से multiply कर दिया। तो यहाँ पे कितना हो गया। तो आप बोलोगे, यहाँ पे कितना हो गया, 21 by 30, और यहाँ पे 21 by 30 पहले से ही था, तो थोड़ा सा में उद्ध को उधर लिख दिया, देखो दोनों का SP क्या हुआ, बराबर हो गया, 21 by 20, दोनों का SP देखो यहाँ पे क्या हुआ, बराबर हो गया, यानि कह रहा है कि बताओ, कौश्ट प्राइस से कितना ज़्यादा मार किया जाए, तो आप बोलोगे, 10 कितने पे, 20 पे, into 100 आंसर कितना होगा, 50 परसेंट तो काफी लोगों ने सही सही आंसर दिया था है, यहाँ पे, और यहाँ पे शोबा का कहना है कि सर, MP और इतना क्या है, SP का मतलब होता है, Selling Price, MP का मतलब होता है, Mark Price, SP का मतलब होता है, Selling Price का मतलब होता है, विक्रे मुल्य, MP का मतलब होता है, Mark Price, मतलब अंकित मुल्य, और CP का मतलब होता है, Cost Price, यानि की क्रे मुल्य, ठीक है, चलो, किसी को डाउट तो नहीं है, किसी को डाउट, किसी को डाउट और यहाँ पे शिरांसी का 35 अंसर आया था पता नहीं कैसे धनराज मार्क प्राइज नहीं बिल्कुल एक बच्चे ने लिख दिया बिक्री और चिन्नित मुल लिया बिल्कुल तो यहाँ पे किसी को डाउट ही होना चीए बिल्कुल यहाँ पे 50% तो एक बार कंपीटर जी का करो अगला कोशन लगा यह फास्ट और देखते सबसे पहले अंसर इस कोशन का कौन देने वाला है एकदम आप लोग एक एक लिक के मैं यहाँ पे समझा रहा हूँ और यहाँ पे next question मेरे लोग खुली लगाना है मैं भी सीख रहा हूँ कैसे कैसे question लगा जाता है तो यहाँ पे मैंने आप लोग लगला question लगा दिया बताओ पार्थ क्या ऐसा हो गया कि मेरे को तुम याद कर रहे हो यह स्रीकिष्ट ने अर्जुन से पूछा था क्यों तो यहाँ पर अभी पचास अभी तो पचास option में नहीं है और यहाँ पर फिर से देखना वीडियो आपको पसंद पका आएगा और आपको समझ में भी आएगा ठीक है तो परिशान मत हो वीडियो को देखो बाब और यहाँ पर यहाँ पर यहो बिस्कुट का अंसर है 10% और शु कुमार का अंसर है 12% जो क्यों आप्शन में खेर नहीं है और रवी सिंग सी दोजया कह रहे हैं कि 12.5% बरजेश कुमार कह रहे हैं कि 12.5% और 15% भी आप्शन में मतलब इस कोश्चन का सबका अलग-अलग आंसर आ ठीक है 12.5% और 10% ज्याद हे ठीक है देख। करना कि आपने को ध्यान से देखों यहां के थेखों यहां पे 12.5% सर्चन ओसी स्टोर sold a product for इतना earning a profit of इतना आप ये बताओ 12.5% का मतलब क्या होगा तम बेसिक से तुम लोगो हौले वले धिरते समझा रहा हूँ क्या होगा ता आप बोलोगे 1 by 8 1 क्या होगा profit इसलिए plus का sign 1 क्या होगा profit होगा 8 क्या होगा CP होगा इसका मतलब 9 बटे में 8 ये 9 क्या होगा SP होगा और ये क्या होगा CP होगा ठीक करा कि अब store sold a product for इतना sold का मतलब SP कितना दिया हुआ है 2700 रुपे का SP कितना दिया 2700 रुपे का 9 किस के बराबर होगा तो आप बोलोगे 2700 रुपे के बराबर 1 किस के बराबर आप बोलोगे 300 रुपे के बराबर तो 8 किस के बराबर तो आप बोलोगे 2400 रुपे के बराबर यानि CP कितना आ गया 2400 रुपे के बराबर कह रहा है if the marked price is 25% above its cost price यानि कि जो marked price है न तो question पूछा कि बताओ discount percent कितना होगा question क्या कह रहा है if the marked price of the product is 25% above the cost price यानि कि देखो कैसे करेंगे यहाँ पे लिख दिया CP यहाँ पे क्या लिख दिया MP अगर CP 100 है तो MP कितना होगा इससे 25% जादा 125 होगा ratio कितने का बनेगा 5 और 4 का ठीक 5 और 4 का आप यह बताओ यहाँ पे CP कितना है भई 4 है और यह CP किसके बराबर है 2400 के अगर 4 जो है 2400 के बराबर एक किसके बराबर 600 के तो 5 किसके बराबर आप बोलोगे 5 किसके बराबर आएगा 3000 के बराबर आएगा यानि MP कितना आ गया MP कितना आ गया तीन हजार रुपए आ गया थिक आप ये बताओ MP3,000 SP2700 discount कितना दिया गया 300 तो discount percent कितना होगा discount है कितना 300 कितने पे 3000 पे into 100 कितना होगा 10% answer होगा और यहाँ पे बाद में काफी लोगों ने 10% answer दिया था प्रदीब करें कि 2,4 8,0 2480 है क्या 2700 मैंने 2790 यहाँ पे 2790 तो देखो ऐसा करते हैं क्या कि इस question को ऐसे रहने देते हैं अब अगला जो है बिल्कुल बिल्कुल यहाँ पे computer question अटा दवा यहाँ पे question अटा दवा यहाँ पे मैंने 2700 ले ले ठीक है यहाँ पे क्या था question में क्या दिया था SP कितना लिखा था question में 2790 ठीक है कितना था 2790 अगर process पूरा का पूरा वही होगा process जो होगा पूरा का पूरा वही होगा answer में क्या होगा अब यहाँ पे क्या होगा 9 किसके बराबर होगा तो आप बोलोगे 2790 के बराबर, एक किस के बराबर होगा, 310 के बराबर, तो यह CP कितना हो जाएगा, तो आप बोलोगे 8 into 310, कितना होगा, तो आप बोलोगे 2480, कितना होगा भई, 2480, अब डेटा बस क्या होगा, चिंज होता चला जाएगा, ठीक है, अब उसके बाद क्या कर आंसर मतलब ओंसर से में तो फिर अच्छी बात है। बिलकुल बिलकुल रिनु मैने देख लिए यहाँ पर 2700 लिख दिया था। एक्षल में था 2790 तो यह मतलब मैं देख नहीं पाया। बिलकुल रिनु गर्ग, शोभा, सीनु मैंने देख लिया यह यह वाला था। मैंने data इसके बजाए मैंने क्या लिख दिया था ये लिख दिया था ठीक है तो I hope आप लोगो समझ गए होगे इसका answer exact पूरा निकालना है या निकाल लोगे जल्दी बताओ जल्दी बताओ निकाल लोगे निकाल लोगे और मनीशा करेंगर 2790 भी होगा त यह याँ आजएगा चलो तो यहां पर कोई दिक्कत वाली बात नहींग निकाल लोगे कोई दिक्कत वाली बात नहीं यहां पर और कोई डाउट है जल्दी बताओ कोई डाउट है तो मार्क नोवा एक बार और बताईए एक बार मार्क नोवा करना क्या है एक बिटा इसको थोड़ा सा बेसिक से देखो मैंने कैसे किया प्रोफिट परसेंट दिया 12.5 परसेंट मतलब 1 by 8 8 CP है एक प्रोफिट है मतलब SP कितना होगा 9 होगा तो 9 बटे में 8 होगा ठीक है SP कोश्चन में माल लो कि 2700 रुपिया था 2790 था 2700 माल लो 2700 है 9 2700 के बराबर एक किस के बराबर 300 के तो 8 किस के बराबर 2400 के कोश्चन में क्या दिया था कि जो Marked Prices है उसने क्या किया सीपी Cost Price क्रेम मुल्य से 25 पतिशच जद्पतिशाच जादा अंकित किया यानि कि अगर Cost Price 100 है तो Marked Price कितना है 125 होगा रेशियो कितने कि मनेगा 5 और 4 का ये 4 किस के बराबर 2400 के एक किसके बराबर 600 के तो पांच किसके बराबर 3000 के मार्ग प्राइस अंकित मुले है 3000 विकरे मुले 2700 कितने का डिसकाउंट मिला होगा 300 का ठीक है ताई होप इसके बाद कर लोगे करना कि अगला कोश्चन और देखते हैं इस कोश्चन का सबसे पहले आंसर आप लोगों में से कौन देने वाला फास्ट एकदम तो कॉम्पीटर जी ने कोशन अगला कोशन जहाँ मेरे कुई लगा ना यहां से तो मैंने नेक्स कोशन यहां पे लगा दिया मेरे यहां तमें कॉश्चन है तो फिर कंपीटर जी पे डिपेंडेंसी किस बात की कि ओके मार्क नुवा ही तो हमारी गुड़ लख है कि आपको में समझा सका हुआ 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 पार्थ भाटिया मतलब क्यों शीव के साथ लग रहे हो पेड़ बैच में और यहां भी लग रहे हो बताओ तो पार्थ रहने दो नहीं तो शीव मतलब छोड़ेगा नहीं त क्याक 11.11 परसेंट और बिल्कुल कंपीटर जीन हैं कंपीटर जी हैं लेकिन उनके साथ में भी चीजे सीख रहा हुआ कैसे मतलब होता होता चीजे और यहां पर चितना गांसरा 11.11 परसेंट और नपुर्वा तिवारी 11.11 परसेंट और हवा में उड़के उड़ा दो वाला ठीक है तो 1 by 9 equals 11.1 percent यहां पर शरांसी चटर जी ने दे दिया और यहां पर काफी लोग का 11.11 percent आ रहा है और हमारे सचिन दिवेदी जी का answer आ रहा है 12.5 percent ठीक है चोलो देखते हैं question का answer क्या question क्या करें ध्यान से देखना है question क्या क्या रहा the marked price of an article is इतना पहले क्या करता हूँ मैं data लिख लेता हूँ ताकि question में आप लोग का changes नहीं होगा 2700 रुपे दिया हो mark price ठीक है करता shopkeeper offers some discount on it and Amit bought that article he sold इतना if the profit made इतना profit percent कितना दिया हुआ है 12.5 percent ठीक SP कितना दिया है वही SP कितना दिया हुआ है 2700 रुपे SP कितना दिया है he sold 2700 रुपे ठीक है question पुछ रहा है find the percentage discount offer ओके करना क्या अपने को यहां पे चलो देखो करना क्यों को ध्यान से देखना question क्या के रहा the marked price of an article is 2700 रुपे the shopkeeper offered some discount on it and Amit bought that article he sold it for 2700 if the profit made by him is 12.5 percent find the percentage of discount offered computer question अटा लेजे ठीक है अपने हो क्या करना है यहां पर यह बताओ profit percent profit percent request to क्या होगा तो यह आप बोलोगे 12.5 percent का मतलब क्या होगा इसका मतलब क्या हुआ भई 9 बेटे में 8 8 CP होगा और यहां पर क्या होगा एक profit है तो SP कितना होगा नो यह 9 किस के बराबर तो आप बोलोगे 2700 रुपे के बराबर 9 किस के बराबर 2700 रुपे के बराबर अगर 9 सथ 2300 रुपे के बराबर तो एक 300 के बराबर तो 8 किस के बराबर 2400 रुपे के बराबर ठीक है 2400 के बराबर अब देखो होता क्या है इस चीज को पहले या कुछ अलग होगा तो यहां पर सेल्फ अंडर शुट है कि जो डिसकाउंट परसेंट निकाला होगा इसके रिफरेंस में निकाला होगा किसके रिफरेंस में कोस्ट प्राइस के रिफरेंस में निकाला होगा ठीक है तो यहां से कोस्ट प्राइस कितना होगा तो आप बोलो पॉइंट समझवाया कि जो discount percent होता है वो MP और SP का difference पे होता है लेकिन question में कुछ mention नहीं है तो definitely क्या कर रहा हो CP के respect में question पोच रहा है ठीक है चलो तो यहाँ पर computer जी क्या करो फटा फट लगा अगला question और देखते हैं इस question का सबसे पहले सुरी मेरे को लगाना पड़ेगा वो actually आदत हो गया computer जी से कहने गए computer जी आप question लगाईए तो computer जी से बिलकुल आज के बाद computer जी से बात नहीं कहरेंगे हम लो ठीक है CWC का एक ही date I think अब बिलकुल computer जी मेरा email id बच्चों को दिखाऊ मेरे से content करना चाहोगे तो मेरा mail id दिख रहा होगा आप इसके थूरू मेरे से content कर सकते हो आप बिलकुल सचिन बिलकुल सभी पकड़े हो आप कभी कभी कोश्चन ऐसे सीजल में आ जाता हो के computer जी कैसे हैं आप जी सब्सक्राइब तो यहां पर 20 27 27 27 27 27 और मनोच कावज़का आंसर है 24 कवीता थान्यूठ परसे कु आप को यहांपर यहांपर 20–27-27そうですね नमीं करो यहांइवाल कि बसे डिल् Lock जब करो जितने भी नहीं लोगो क्या करो agros account करो तो यहांद रह्ment आप ग्रते करें कि यह ही फूर में करेंद कर दो को यह को फूर्ण नहीं सब्सकाइबर पहुंचाना कभी computer जी उडिसा से हैं अगर कोई उडिसा से होगा तो बताना में हम दिखाऊंगा जरूर और आप लोगों से बात भी जरूर करेंगे वो ठीक है 20% 20% 20% 20% चलो देखते हैं question करेंगे question कर रहा है इतम शांदार formula था question क्या था cp by mp is equal to 100% minus discount percent upon 100% plus profit percent अगर loss percent होगा तो minus का loss percent होगा 100% का मतलब क्या होता है आप बोलोगे 1 100% का मतलब क्या होगा 1 discount percent दिया 33.33% मतलब कितना 1 by 3 upon 100% का मतलब क्या होगा 1 loss percent कितना दिया 11.11% मतलब क्या होगा तो आप बोलोगे इसका मतलब 1 by 9 यानि यहाँ पर salt करोगे तो 2 by 3 आएगा इसको salt करोगे तो 8 by 9 आएगा इसका मतलब 9 by 8 होगा यहाँ पर होगया 3 यानि की ratio कितना आगया 3 वटे में 4 का यहाँ पर लिख देता हूं मैं ratio salt करने पर कितना आया 3 by 4 का question क्या किया रहा question करे कि 10% discount is given अगर 10% discount देंगे तो profit percent क्या होगा computer question अटा लीजिए अगर 10% discount दिया जाएगा इसका मतलब इसका ratio 30 और 40 माल ने कोई दिक्कत वाली बात नहीं है अगर इस पर 10% का मैं discount देंगा तो कितने का होगा तो आप बोलोगे 36 का कितने का होगा भई 36 का CP है 30 SP कितना 36 तो profit percent कितने का तो आप बोलोगे 6 by 30 into 100 यानि क्या answer कितना आएगा 20% का answer है ठीक है कितने का 20% का answer है कि किसी को डाउट बिल्कुल ते वेश्ट डेली नाइट क्लास चलती है और यहां पर सर में उडिसा से हूं शीमानी उडिसा से हमारे computer जी को बलाना पड़ेगा फिर देखेंगे बाद में बलाए जाएगा यहां पर और यहां पर 20% यहां पर धर्मेंदर स करना है ठीक है काफी यह वहाला useful formula होता है यह वाला formula में काफी कम कराता हूं लेकिन यह वहाला formula मेरे को लगता है कि काफी यूजपुल है, प्रॉफिट लॉस में है, तब कोश्चन हो क्या करो कि एक एक लाइन से कर सकते हो, ठीक है, चलो तो यहाँ पर 20%, 20%, 20%, अब आते हैं, अगले कोश्चन की तरफ देखते हैं, अगले कोश्चन का सबसे पहला आंसर कौन देगा, ठीक, चलो, नेक्स्ट कोश्च और एडवर्ट भी जुड़े हमारे साथ, ठाकूर साब क्लासे चलती हमारी रात को दस बजे, कम्पुटर अंकल नहीं है, वाई, कम्पुटर हमारे एक दम हैंसम, यंग है, मतलब ऐसे तुम लबाते करोगे, समीर, हंडेड मान के कर ले ना, उस क्वेश्चन को, अधर मेथट से, और यहाँ पर डेली तो लिख रहा, मैं अभी देखा, इसक्रीन पर डेली मैथ, आंसर दे रहे यहाँ पर, और मुहम्मद असफ, रोजा खोल गया, इनका दिमाग खराब हो रहा वही, 40 और 40.5, ठीक है, चलो देखो, कोशन क्या कह रहा, कोशन यह कह रहा, कि इतना is the overall discount of, two successive discount, 20% and 25%, 20% and 25%, ठीक, और दूसरा क्या दिया हुआ है, दूसरा क्या दिया है, 15% और 15% and 30%, इन दोनों का overall discount क्या होगा, वही क्या होगा, इस blank में भाला जाएगा, ठीक है, computer जी कोशन अटाल होगा, अपने हो करना क्या है, पहले इसका निकालना है, क्या, successive discount, ठीक, तो देखो, कैसे निकलेगा वही, तो formula से भी निकाल सकते हो, formula से, यहाँ आप उससे भी न 100, यहाँ पर क्या होगा, 5, यहाँ पर क्या होगा, 5, 45, यहाँ पर कितना आगया, 40%, ठीक, अगर मैं यहाँ पर formula लगाऊंगा, 15, plus 30, minus 15, into 30, divided by 100, इससे cancel out, यहाँ पर कितना होगा, तो आप बोलोगे, यहाँ पर 45, minus 4.5, that is equals to 40.5%, तो question काफी है जी था, फिर भी पता है, त और, किसी को doubt, किसी को doubt, बिल्कुल फिफ्ट वाला answer, correct था, यहाँ पर कहा जा रहा है, यहाँ पर कम्पीटर जी, कम्पीटर जी नहीं लगाए, question, question को मैं लगाऊंगा, कम्पीटर जी नादत बिकार दिया है, मेरा, तो बिल्कुल मैं गांसरों का 40 और 40.5, अगर आज कल ब ब्लेंक दिया होगा, क्या गरेगा आपको, वहाँ पर क्या गरेगा, fill करने का option होगा, ठीक है, और next question मैं ने यहाँ पर लगा दिया, देखते हैं, इस question का सबसे पहले answer कौन देगा, कोई बात नहीं, Amit लेट होगे, तो कोई बात नहीं, कर दो दो, कोई बात नहीं, तो क्या है, नहीं, कमपीटर जी गुस्टा नहीं, कमपीटर जी रेस्ट कर रहे हैं, बट मेरे को सिखा रहे की, सर ऐसे आपको क्या करना है, ठीक है, चलो, बलकुल चिरा, गुड़ नाइट, मिलेंगे, कल आप से, दस बजे यहाँ पर दखो भई, चिरा, गुड़ नाइट बोल दी है, तो चलो, कोई बात नहीं, बच्चे को नीद आ रहा होगा, निशान, CISI में प्रॉब्लम होने दगला चेप्टर, CISI उठा लेंगे, ठीक है, बिल्कुल निशान, मैं आपको बातों को सुन लिया, अगर प्रॉफीट है, तो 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 अगर प्रॉफीट है, लॉस है, तो अगर प्रॉफीट है, तो अगर प्रॉफीट है, तो अगर प्रॉफीट है, तो अगर कह रहा है क्या यहां पे किसी का आंसर नहीं है किसी का 10 किसी का 6 आ रहा है किसी का 12 और अपने आप confidence में उठा दिखाए करें कि मेरा वाला आंसर सही है ठीक option B यानी कि 6 और 15 minus 9 यानी कि 6 सर समझ में नहीं आ रहा आज कुंदन समझ में नहीं आ रहा आपको शिवानी previous question का video फिर से देखना नहीं समझ में आप मेरे को mail करते हैं देखो भी question कैसे solve करेंगे ध्यान से दो question क्या रहा है question अब से कह रहा है क्या to make a profit of shopkeeper sold 9 box at the equal to the इतना ठीक है यहां से अगर मानलू कि अगर मेरे कुछ data दिया क्या कि SP of 9 box is equal to CP of 15 box यहां से क्या होगा कुछ profit percent निकल गया ठीक उसके बाद कह रहा है consider the selling price per box is 50 rupees तो यहां से CP और SP के जो ratio निकल गया या वहां से SP आपको दिया हुआ है CP निकाल लोगा ठीक लेकिन उस data का यूज क्या question में लिखा गया इप shopkeeper अन प्रॉफिट ऑफ 50% then how many box he will sold at cost price of 15 box यह आप से पूछा हुए ठीक है देखना ध्यान से कैसे question को salt करेंगे और यहां पर सबसे पहले आंसर देने वाले सहीं कौन धर्मेंदर सिंग्यादो और यूगेंदर जैन ठीक देखो कैसे करेंगे ध्यान से question को देखना इस data को यूजी नहीं है जो आगे लिखा होना SP of 9 SP of 9 is equals to CP of 15 यानि का मैं पूछू की बताओ SP by CP क्या होगा तो आप बोलोगे 5 by 3 होगा SP कितना कह रहा 50 CP कितना कह रहा 30 ठीक एगर SP 50 होगा CP 30 हो जाएगा उसके बाद चाहोत इस data से यूज करके answer निकाल सकते लिखने बड़ा शांदार question है question of the day है यह बहुत ही शांदार question है question आप से क्या किया ध्यान से देखना मैंने क क्या क्या 50% उसको profit कमाना है यानि कि पहले अगर मालनों कि 100% का होगा तो 50% profit का मतलब क्या यहां पर लिखता हो मैं कि तीन और दो का यह तीन किसके बराबर पंदरा के एक किसके बराबर पांच के दो किसके बराबर दस के यहीं क्या था question का आपका answer था तो काफी अच्छा question था यह वहला कि किसी को doubt कि किसी को doubt है तो पूछ सकते हो यहां पर बच्चा कहा रहा है कि repeat किया जाए कुछ नहीं समझा बिलकुल बताया जाएगा मेरे को पता था कुछ नहीं चंगेगा तुम लोग को देखो बतारों कैसे करना question को solve जो तुमको data दिया है न क्या sp of 9 box is equal to cp of 15 box और वहां से spcp निकालो ठीक है अपने को उस data से निकालो काफी उस question देखो आगे क्या खेरा उस data का use नहीं ध्यान से देखना श्रे ध्यान से देखना question कैसे question कहे रहा है इब the shopkeeper earn profit of 15% यानि कि मान लो 100% उसका cost पहले ठीक कितने article के लिए 15 article के लिए ठीक तो 50% का profit होगा कितना 150 होगा तो cost बो प्राइस बो बात है कि यह ratio कितने का हुआ दो और तीन का quantity में ratio कितने का होगा तीन और दो का क्योंकि cost और quantity का relation क्या होता है inverse होता है ठीक तो तीन किस के बराबर 15 के एक किस के बराबर 5 के दो किस के बराबर 10 के यह करना था आपको मिल्कुल मनोज मैंने फिर से बता दिया ठीक है यहाँ पे bridges और quantity कैसे आया bridges quantity और sorry quantity नहीं boring नाम है बच्चे का मैं bridges पढ़ रहा था यहाँ पे quantity कैसे है cost और quantity का relation होता है inverse होता है जैसे मालनो कि अगर cost उसका ज़्यादा होगा तो quantity क्या होगा इंसान कम लेता है अगर cost कम होता है तो quantity क्या करते हैं इंसान ज्यादा लेता है अगर आम का रेट काफी ज़्यादा है 200 रुपे किलो आम है तो तुम क्या करोगे एक किलो लोग है quantity कम कर दिये अगर वही आम 30 रुपे किलो है तो बोलोगे कम से कम यार 2-3 किलो तो देहीं दो किसी को doubt नहीं ठीक है चलो अगला question और question रहा आपके screen पर देखते हैं सबसे पहले answer कौन देगा एक्जाम की date आदे mind गोले हो रहे हैं जब तक आम का example ने तब तक समझ में नहीं आया बिल्कुल प्रसवल मेल देख लूँगा आपको जो होकुम रवी सेंग इसके बाद time and work पढ़ा दूँगा मैं हर class के अगले दिन PDF अफलोड हो जा रहा है comment box में ठीक है तो अगले दिन आप लोगो पीडिएफ मिल जाए करेगा ओके comment box में पीडिएफ आपको मिल जागा यहां पर आंसर रावी सिंग से सोदेख आंसर है 14.28% कंप्यूटर जी क्या कहना चाहिए कौन सांसर सही लग रहा आपको अब एक बच्चा कर रहा है कि फरजी Oreo क्लास से अब कैसे पता चलेगा कि तुम फरजी हो क्यों फरजी है तुम नहीं तो श्टार्ट किया था फरजी परने उसे बताओ तो फरजी कौन है कैसे पता चलेगा चलो तो यहाँ पर बुर्वा तिवारी का अंसर है 14.28% और यहाँ पर समित मिश्रा करेंगी थर्ड वाला आंसर होगा यानि कि 14.28% अंसर होगा ठीक है ध्यान से देखना कैसे करेंगे अभी मैं इसे कौशन कराया था क्वेशन क्या खेरा आफ्टर गिविंग डिस्काउंट आफ इतना परसेंट फटा फट लिकलो cp by mp is equals to 100% माइनस डिस्काउंट परसेंट अपन 100% अगर प्रॉफित है की लॉस है लॉस है तो माइनस का लॉस परसेंट प्रॉफित होगा तो प्लस का प्रॉफित परसेंट ठीक डिस्काउंट 35% 35% 100% का मतलब क्या 1 fraction value 35% का मतलब क्या होगा तो आप बोलोगे 7 by 20 उसके बाद यहां पर 100% का मतलब क्या होगा 1 minus 7.14% का मतलब क्या होगा 1 by 14 यह कैसे हुआ ध्यान से देख लो भई 14.28% का मतलब क्या होगा 1 by 7 तो यहां से 2 से डिवाइड करूँगा इसको सॉल्ट करोगे तो कितना होगा तो आप बोलोगे 13 by 20 इसको सॉल्ट करोगे तो कितना होगा 14 by 13 इस से यह cancel out यानि कि CP और SP का रिशो कितना आया 7 बटे में 10 कितना आ गया 7 बटे में 10 कितना आगया 7 बटे में 10 कह रहा है कि 20% discount is given what will is the profit percent computer जी question हटा लिजिए आप ठीक ह 20% discount दे रहा CP कितना है 7 MP कितना है 10 इसमें 20% का discount दूँगा अगर में 10 में 20% का discount दूँगा तो कितना होगा 8 होगा और यह 8 क्या होगा SP होगा आप यह बताओ CP है 7 SP है 8 profit percent कितने का 1 by 7 into 100 14.28% का तो काफी लोग का 14.28% आया था ठीक है बताओ दो बिस्कुट लड़ रहे हैं आपस में तो यह टूटना तो हई है बताओ 14.28% आणसर रहाता है I hope आप लोग यह concept समझ मैं होगा अगर गाइस अपने को वीडियो पसंदर क्या करना है लाइक करना जितने भी ने लोग क्या करो चलों को सब्सक्राइब करो और वीडियो को आप शेयर जो भी आपके पास अगर आप फेस्बूप के देख रहे हो तो फेस्बूप के शेयर कर दो यहाँ पर यूटूब पर देख रहे हो तो क्या कर दो अगर आपको कोई भी डाउट होता है इसके रिगाइडिंग तो आप मेरे को मेल भी कर सकते हो विडियो ने डाट सिंग डरेट आप टेस्ट बूट कॉम पे ठीक है चलो आते हैं अंगले क कि कुछ लगा दिया मैंने यहां से पर दिख नहीं रहा हूं पर कुछ हाँ आप आया नहीं यह फॉर्मूला काफी बेस्ट है मैं फॉर्मूला से कराता नहीं है फॉर्मूला काफी बेस्ट है तुम लोग को कहूंगा यह फॉर्मूला याद रखना काफी बेस्ट फॉर्मूला है ठीक है निशान्त मैंने तुम्हारी प्रॉब्लम सुन लिए खलका सा मेरे को मेल कर देना तो फ़रा सा और तुम्हारा बात याद रहेगा ठीक है मैं सुन लिया कि तुमको यसाई से प्रॉब्लम है तो अगला क्लास उसी पर कहा जाएगा अंसर तो अंसर तुम लोग जिन्दावात कहना रहा कमर रहों मतलब हत कुछ भी तुम लोग बोलने लगते हुआ और यहाँ पर प्रमोद अगरवाल कहने का अंसर विल भी 980 और देखते हैं इस कोशन का अंसर किसका किसका सही है और प्रमोद अगरवाल के बाद बैक टू बैक सचिन दिवेदी प्रमोद कुमार मेंग चौक से फिर शू कुमान नीरा जांगरा और काफी लोगा नीशा का विया अंसर आ गया पवन कुमार का अंसर आ गया पवन पुत्र हनुआन की जाए और यहाँ पर कॉश्चन तो लगाओ लग गया हो इतनी रात को भाप फिक है चलो तो यहाँ पर कॉश्चन लग गया है और अंसर क्या होगा 900श सिनो सो सी बहुती शांदार कोशन के रहा है, अमर्चेंड पर्षी जब वाच फर 560 रूपीज, ठीक है, एन मार्क इन सच अवे देट, आप तर लाउंगे डिसकाउंट अब दर ही यार, यही वाला कोश्चन अभी तेही वाला कोश्चन तो है, CP by MP is equals to क्या होगा, 100% minus discount percent upon 100% plus profit percent, ठीक, 100% minus discount percent, discount percent कितना है, 20%, 100 minus 20 कितना होगा, 80% होगा, ठीक, profit percent कितना है, तो profit percent 40%, तो 100 plus 40 कितना 140 होगा, तो 00 cancel out, यानि कि 4 बटे में क्या होगा, 7 होगा, आप से कह रहा क्या, a man purchased a watch इतना, आप ये बताओ, ये जो है, किसके बराबर, तो आप बोलोगे, 560 रुपए के बराबर, किसके बराबर भई, 560 रुपए के बराबर, तो एक किसके बराबर, 140 के तो 7 किसके बराबर, 7 इंटू 140, यानि कि 980 रुपए, अचा राहूल कहरा है, कोश्चन हिंदी में रीट किया जाए, कोश्चन हिंदी में रीट किया रहा, राहूल क्या किया रहा, एक बेपारी 560 रुपए में एक घड़ी खरीता है, ठीक है, उसके बाद उसके अंकित मुल्य पर इस तरह से तैक करता है कि 20 परतिशत की छूट देने के बाद, उससे 40 परतिशत का लाब होता है, घड़ी का अंकित मुल्य क्या होगा, तो राहूल क्रेम मुल्य और अंकित मुल्य का एक अनुपात होता है क्या 100 परतिशत माइनस डिसकाउंट परतिशत अपाउन 100 परतिशत प्लस लाव परतिशत यहाँ पर दिसकाउंट यहाँ पर छूट कितना दिया गए राहूल तो आप बोलोगे 20% तो 100 में से बीट जाएगा 80 आएगा लाव कितने का हो रहा है 40 परतिशत का था 100 प्लस 40 140 होगा अनुपात कितने का बनेगा 4 और 7 का अब वहाँ पर क्रेम मुल्य दिया हुए कितना 560 यहाँ पर क्रेम मुल्य कितना है चार चार किसके बराबर 560 रुपे के बराबर ठीक है चलो तो यहाँ पर शुमम भी आ गए और किसी को डाउट चलो किसी को डाउट नहीं तो ऐसा करते है क्या डॉन टेंग नहीं किसने कौन गुस्सा होगी है और मुहमद आसब को इंस् आज पक्का देता हूं नाइट में में लेट सो लेकिन तुम्हारे मेल का रिप्लाई यह पक्का करूंगा ठीक है चलो तो यहाँ पर करना क्या है क्लास का टाइमिंग 10 बिए बिल्कुल 001 पर देखता हूं यहाँ पर देखते है इस कोशिन का आप लोग में सबसे पहले आं मदुबाला जी करें आपके शादी हो गई सर कोई शादी करवा दो यार क्यों तुम लोग यार ऐसी ऐसी बात पुछो गए यहां पर पढ़ाई वड़ाई कर लेते हैं ठीक है कि बिल्कुल मदुदास रिप्लेस्मेंट वाला कॉश्चन करा देंगे जय हिंद उद्धे कैसे वाप बिल्कुल लोग लॉस के केस में माइनस होगा प्रॉफिट केस में प्लस होगा कॉश्चन रिया करिए है कि फिर से बता रहो है बंकिन वर्लोग तैयारि感। के फ्यूचर का कोश्चन सबढ़ाइ हो तो यह विमान दुख अंदार का और यहां पे computer जी क्या करें इशारा कर रहा है तो अपने हो करना कि ए फटा-फट इस question क्या करना आपको answer comment box में लिखना है और बाहिमान दुख अंदार क्लास लेगेगी आपकी कल तो यह वाला वी question क्या होगा discuss होगा तो ऐसा करते हैं कि session इंपर ख़तम और आप लोग करना क्या है आप लोग को क्या करना इस question answer comment box में mention करना है क्या होगा अगर आपको लगता है कि sir आप यह वह ला करो और जितने भी नए लोगों को सब्सक्राइब करो और वीडियो को आप शेयर जरूर करो ताकि में किसम लोगों तक पहुंच तक है तो आज के लिए बस इतना ही मिलेंगे आप सब्सक्राइब धन्यवाद थेंक्यों सो माच गुड़ नाइट झात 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 झाल झाल